और आगे बढ़ने से पहले इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता दें, बिहार में परिक्षा से पहले पेपर लीक का शक जताया जा रहा है। शिक्षक भर्ती परिक्षा के पेपर लीक का शक जताया गया है। रात के करीब एक बज रहे हैं पहले के जैसे एक बार फिर से अब नीद उड़ गई है हलकि हर दिन पढ़ाई क्या करते थे तो अलग बात थी पर आज सुकून सा महसूस हो रहा था कि पेपर हो गया है आराम से सोएंगे लेकिन जैसे घर पहुचते हैं पता चलता है कि बिहार का BPSC 3.0 का पेपर भी लीक हो गया है और यह एक दो घंटे नहीं एक दो दिन पहले से ही छातरों के मोबाईल में पहुच गया है वाटसब ग्रूप में पहुच गया है और क्या भाजपा वहां गई बिज़ेपी सरकार बिहार गई बिहार में उस्टे में सरकार गई क्या इस वज़े से पिपर लेक हुआ बट हम सबसे उससे क्या हमें तो बस नौकरी चाहिए और इतनी मेहनत से हम सभी ने पढ़ाई करी थी यूपी पुलिस आरो यारो यूपी में इतना जेलने के बाद बिहार से ही तो एक आस बची थी बट अब वो भी तूट गई है आज साम उनको बिहार में कई अस्थानों पर छात्रों ने धरना प्रदर्शन भी किया कि परिच्छा को रद कराई जाए और परिच्छा को फिर से दुबारा कराई जाए और एक तो न्यूस यह भी मिल रही है कि 200 चात्रे एक होटल में रुके थे और इस होटल में उन्होंने पूर आप साइड में देख रहे हैं और वो पूरा प्रशन सही है अब छात्र लगातार परिच्छा को रद करने की मांग कर रहे हैं मेडिया तो अभी कुछ नहीं बोलेगी अभी बस हम जो छोटे मोड़े यूटूबर हैं हमी अपनी आवाज उठा सकते हैं तो आपको हमें सपो अब कोटे मोटे यूटूबर ही ऐसा कुछ कर सकते हैं कि बड़ी मेडिया तब बोलेगी जब पेपर रद्ध हो जाये उसके बाद बोलेगी मेरे मित्र अभी तो यही परिच्छा रद्धी नहीं रहा है परिच्छा लीखी नहीं हुआ है सांपन परिच्छा हो गई दुनि आशारत करनी पड़ेगी मेरे मित्र आपकी क्या राय है अभी इस दर्द से फिर से कब उबर पाएंगे हम सभी पता नहीं मेरे मित्र अभ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपकी क्या रहा है इन बॉकस में जुरू बताईए देखते हैं नीद आती है नहीं और